नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश कुमार डांगी, सिंघानी पथरकटा डिस्ट्रिक्ट चतरा, झारखंड से आप लोग के सामने हमारे YouTube channel R K goat farm Chatra Jharkhand में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं नए नए वीडियो और इसी प्रकार के वीडियो लाता रहता हूं। तो इस वीडियो लाने का मकसद ये था कि मैं बहुत भाइयों लोग को और जितने साथ में मेरे साथी लोग मेरे जुड़े हैं, किसान मित्र मेरे साथ जुड़े हैं, उनको मैं बार बार बोलता हूँ कि बकरी पालन में आपको बकरियों को कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण, साथ में साथ वसा और जल की ज़रूरत पड़ती है। उनको ज़रूरत के हिसाब से अगर पूरा करेंगे तो बकरियां हमारी स्वस्थ रहेगी। और बार बार मैं बोलता हूँ कि ठंड का मौसम आ गया, खल खिलाना है, तो खल खि, खल खिलाने से उसके वो जो वसा पूरा होगा। वसा किस चीज़ से मिलता है तो सबको पता है, घी, मक्खन, मलाई साथ में अपना खल से मिलता है। तो खल, अब घी मक्खन मलाई तो खिला नहीं सकते हैं, खल खिलाएंगे तो खल से उसको वसा की ज़रूरत, फैट की मात्रा उसको पूरा हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें हैं, तो इसका विशेष ध्यान देना है। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि हमारे देश में अलग अलग जगह पे अलग अलग प्रकार के हमको खल मिलता है और जिन्हें खिला के हमारे किसान मित्र पशुपालक भाई उसका लाभ भी उठाते हैं। और हर आ, क्या कहते हैं खल में प्रोटीन, विटामिन, मिनरल और आ, क्या कहते हैं उसके अंदर तेल की मात्रा अलग अलग पाई जाती है। तो मैं खल के ऊपर पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिसमें आपको मक्का का खल, तीसी का खल, आ, उसके साथ आप सरसों का खल, राई का खल, बिनोला का खल और ये तिल का खल और साथ में साथ आपको क्या कहते हैं मूंगफली का खल, आ, ये सब खलों के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिसको खिला के आप भी अपने जानवरों को, अपने एनिमल को, अपने बकरियों को स्वस्थ रखते हैं। उसका वेट गेन भी होगा, जब शरीर में मांस भी चढ़ेगा, साथ के साथ दूध का उत्पादन भी होगा। तो जब दूसरे किसान हमारे जितने भी पशुपालक भाई हैं तो उसका फ़ायदा ले रहे हैं तो आप भी उसका फ़ायदा लें। और मैं बार बार बोलता रहता हूँ, इसलिए बोलता रहता हूँ और इसी प्रकार की मैं वीडियो बनाता रहता हूँ। तो वीडियो अगर आपको कहीं से भी थोड़ा सा भी अच्छा लगता होगा तो बस मेरे चैनल के साथ जुड़े। जुड़ने के लिए बस इतना ही करना है कि सब्सक्राइब कर दें, साथ में साथ बेल आइकन को हिट भी कर दें और हिट करने के बाद ऑल पे आप क्लिक कर दें। इससे क्या होगा, कोई भी वीडियो मैं बनाऊंगा तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो आपका ज़्यादा टाइम खराब ना करते हुए मैं आपको सीधा ले चलता हूं लैपटॉप के स्क्रीन पे। लैपटॉप के स्क्रीन पे ले जाने का इतना ही मकसद है कि आप उस चीज़ों को देख सकें कि खेती में, खेत में कैसी होती है, उसका बीज कैसा होता है, वो खल कैसा होता है, और पूरा मैं हर खल के बारे में पूरा डिटेल्स आपको देने वाला हूं। तो ज़्यादा टाइम खराब ना करते चलते हैं लैपटॉप के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं लैपटॉप के स्क्रीन पे। अब देखिए जो कपास की खेती जो होती है इस प्रकार की होती है। आप कपास यहाँ देख पा रहे होंगे, ये एक फूटा हुआ भी है और फूल भी उसका दिख रहा होगा। उसका कपास जो होता है बिनोला जिसको बोलते हैं, उसके बीज इस प्रकार से होते हैं और बिनोला के जो खल होता है वो इस प्रकार से होता है। आप देख के यहाँ समझ जाएंगे। तो सबसे ज़्यादा परिचित खल है और यह पूरे देश में हर हिस्से में आसानी से प्राप्त किया जा सकता है और हमारे पशु इस खल को बड़े आसानी से खा भी लेते हैं। इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू भी अच्छी पाई जाती है। बिनोला के खल में के अंदर दूध बढ़ाने का दूध उत्पादन उत्पादन का मेन स्रोत है प्रोटीन, और प्रोटीन की मात्रा की बात करेंगे तो 22 से 30 परसेंट मिलती है और तेल चर्बी की मात्रा की बात करेंगे तेल की तो 9 से 10 परसेंट मिलता है। यह सब पशु के को बिनोला बैलेंस डाइट के लिए बहुत शानदार माना जाता है। अब हम बात कर लेते हैं अगला खल की। तो अगला खल में हमारे सरसों की खल है। तो सरसों से कौन परिचित नहीं है, सब देख के दूर से बता देंगे कि सरसों की खेती है। तो सरसों का बीज इस प्रकार होता है। सरसों की खल की बात करेंगे तो यह इस टाइप का नजर आता है। तो यह सबसे ज्यादा परिचित है, देश के हर हिस्से में कोने में आसानी से उपलब्ध हो जाता है। हर गांव, हर कस्बा, हर ये हर राज्य जहां ये सरसों ना मिले ऐसा को हो नहीं सकता। हर जगह उत्पादन होता है और उपयोग भी होता है हर जगह पर, इसलिए इसे आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। सरसों की खल में न्यूट्रिशन वैल्यू सबसे ज्यादा होती है और मिनरल और विटामिन सरसों के खल में फास्फोरस बहुत ज्यादा होता है, मिल बहुत ज्यादा मिल भी जाता है। फास्फोरस का मेन कार्य होता है खाद के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। आप जैविक खाद के रूप में फास्फोरस का इस्तेमाल कर सकते हैं। खली खली जो होती है वो पशु का ही नहीं बल्कि पेड़ पौधे के लिए भी इसका लाभ दिला सकते हैं। यदि पशु में को नियमित तौर से सरसों की खल खिलाई जाए तो पशु का दूध बढ़ना बढ़ता भी है, दूध में फैट भी बढ़ता है और उसके शरीर का स्वस्थ रहना कारण भी अच्छा हो जाता है। इसकी तासीर की बात करें तो ये ठंडी होती है और सरसों के खल को पाना बहुत ही आसान हो जाता है। सरसों खल में प्रोटीन की मात्रा जो होती है वो हमारी 30 से 35 परसेंट होती है। तेल की मात्रा जो होती है 35 से 48 परसेंट होती है। नाइट्रोजन की मात्रा की बात करें 5 से 2 परसेंट होती है। फास्फोरस की बात करें वन से एक से सात परसेंट होती है। और साथ में साथ इसमें ये बहुत ही लाभकारी होता है। और हम आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि आगे आगे आने वाला जो खल है वो कौन सा खल है। तो ये राई की खल, राई की खल तो सरसों की तरह ही दिखती है, इसमें कोई भी आ, ऐसा नहीं है कि आपको ना पहचाने, ये थोड़ा सा इसके पौधे बड़े बड़े हो जाते हैं सरसों से, तो उसको राई बोलते हैं। राई का बीज इस प्रकार होता है और राई की खल भी आपको सेम नजर आएगा, उसमें कोई चेंजिंग नजर नहीं आएगा। अब तो हम राई की खल भी सरसों की खल की तरह ही होती है। इसको खिलाने का तरीका भी सरसों की खल की तरह ही होती है। इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू, प्रोटीन वैल्यू भी सरसों की तरह ही मानी जाती है। राई की खल हमारे देश में कम मात्रा में उपलब्ध होती है, इस कारण राई की खल कम खिलाई जाती है। कुछ राज्यों में राई की खल खिलाई तो जाती है, कुछ राज्यों में राई की खल नहीं खिलाई जाती है। इसकी में अगर प्रोटीन की बात करेंगे तो 17 से 26% मिल जाता है और नाइट्रोजन की बात करेंगे तो 5 से 2% मिल जाता है और पोटास की बात करेंगे तो 1 से 2% मिलता है। फास्फोरस की बात करेंगे 1.8% मिलता है। तेल की बात करें 24 से 40% मिल जाता है। अब हम देख लेते हैं अगला खल जो है, हाँ, मूंगफली की खल। तो मूंगफली की खल देखिए, खेती इस, इस तरह का झाड़ होता है, नीचे मूंगफली होते हैं। मूंगफली आपको सब लोग परिचित भी हैं, तो मूंगफली को बताने की भी हमको जरूरत नहीं है। खल की बात करें तो खल ऐसा होता है। तो मूंगफली की खल, बिनोला की खल, सरसों की खल, सोयाबीन की खल, मक्का खल के बीच की खल होती है, क्योंकि इसकी प्रोटीन की मात्रा जो होती है 30 से 35 परसेंट। मूंगफली की खल में मूंगफली के छिलके अलग करने के बाद, तेल अलग करने के बाद जो पपड़ी बनती है उसे मूंगफली की खल बोला जाता है। यदि आप देखेंगे तो मूंगफली की खल अजीब टाइप का दिखाई दिखने में लगेगा, लेकिन मूंगफली की खल में न्यूट्रिशन वैल्यू और प्रोटीन वैल्यू बहुत ही अच्छी पाई जाती है। मैग्नीशियम, आयरन की वैल्यू बहुत ही अच्छी पाई जाती है। दोस्तों, पशुओं को मूंगफली की खल और मूंगफली का तेल बहुत काफी मात्रा में पशुओं को दिया जाता है। राजस्थान और गुजरात राज्यों में राज्यों में मूंगफली का खल दूध बढ़ाने के रूप में पशुओं को दिया जाता है और पशुओं में बहुत मदद भी करता है। अब इसमें अगर हम बात करें तो प्रोटीन की तो 30 से 35 परसेंट तो प्रोटीन होती है। तेल की बात करें तो 40 से 45 परसेंट, नाइट्रोजन की बात करें तो 7 से 8 परसेंट होता है, फास्फोरस की बात करें तो 1 से 1.5 परसेंट होता है, पोटास की बात करें तो 1 से 3 परसेंट होता है। अब हम देख लेते हैं अगला खल कौन सा है। हाँ, तो मक्का का खल, मक्का आप देख रहे होंगे, मक्का से सब लोग परिचित है, मक्का का बीज से भी परिचित है। ऐसा बीज होता है, उसकी खल आज तक शायद बहुत किसान मित्र नहीं जानते होंगे, तो खल इस टाइप का होता है। तो इसकी अगर बात करें तो खल में न्यूट्रिशन वैल्यू, मक्का की खल में न्यूट्रिशन वैल्यू आपको आराम से जो मिल जाएगा 40 से 50 प्रतिशत न्यूट्रिशन वैल्यू मिल जाता है।
मक्का की खल में आ, आसीन से हमें उपलब्ध, आसानी से हमें उपलब्ध हो जाता है। यदि मक्का का खल ना मिले तो मक्का खिला दीजिए, मक्का की चूरी खिला दीजिए, मक्का को पीस के आटे के रूप में भी खिला दीजिए। दोस्तों, प्रोटीन की मात्रा ऐसे पूरा कर देगा, पशु में दूध बढ़ाएगा, दूध में फैट की मात्रा बढ़ाएगा, आपके पशु में सेहत को इतना मजबूत कर देगा, पशु में पशु को तंदुरुस्त कर देगा, रिजल्ट आश्चर्यजनक देखने लायक मिलेगा। मक्का का खल हमें आसानी से हर जगह प्राप्त तो नहीं होती है। खली बकरियों को, खली बकरियों में नहीं, मुर्गियों में भी, बड़े जानवरों में, इंसानों में स्वास्थ्य स्वास्थ्य दायक का मक्का का बहुत बड़ा दिनचर्या में और स्वास्थ्य के लिए भी रोल होता है। यदि आपको गेहूं का आटा उपयोग में लेना है और मक्का का आटा यदि मिला दे तो तो हमारे रोज जीविका में उपयोग होने वाला आटा का प्रोटीन भी वैल्यू बढ़ जाती है। इसी इसी चीज को बाबा रामदेव रामदेव का पतंजलि का प्रोडक्ट निकाले हैं। इसमें पतंजलि का आटा मार्केट में अवेलेबल है, जिसमें आप देखेंगे कि हर तरह का अनाज मिक्स भी किया जाता है, जिसमें मक्का भी मिक्स किया जाता है। अब इसमें प्रोटीन की बात करें तो सात से बारह परसेंट हो जाता है, कार्बोहाइड्रेट इक्कीस परसेंट होता है, और इसमें क्या कहते हैं फास्फोरस और शुगर, फैट, सब प्रकार के इसमें विटामिन प्रोटीन मिलते हैं। ये तो सब लोग यूज भी करते हैं और अच्छी तरह से यूज भी करते हैं, तो इसको भी आप उपयोग में कर सकते हैं। हम लोग देख लेते हैं कि अगला कौन सा है। तो अगला है सोयाबीन की खली। देखिए सोयाबीन की खली की बात करें तो सोयाबीन इस प्रकार होता है। आप झाड़ में सोयाबीन इस प्रकार से लगेगा, इसमें बीज जो होते हैं बीज इस प्रकार से निकल जाते हैं, और खल की बात करें तो इस टाइप का दिखेगा। ठीक है, थोड़ी सी महंगी आती है सोयाबीन की खल, थोड़ी सी महंगी आती है। सोयाबीन का रेट पूरे भारत में 6000 से 7000 क्विंटल के हिसाब से भी पड़ जाता है। इसकी खल की बात करें तो चार हजार पाँच सौ से पाँच हजार लगभग हो भी जाता है। इस सभी कारणों से कम पशुओं को खिलाया भी जाता है। एक बात ध्यान दें कि यह ज्यादा खिलाने से पशुओं में ज्यादा फायदा करने की वजह नुकसान भी करता है। यदि आप गलती से 40 से 50 प्रतिशत दिन में 3 या 4 बार खिलाएंगे तो वह नुकसान कर देगा, यानी गर्मी कर देगा। कारण सोयाबीन के खल की तासीर गर्म होती है, तासीर गर्म होती है। और इसकी प्रोटीन की बात करें तो 42% प्रोटीन, तेल की बात करें 21%, कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो 12%, और भस्म इसमें भी पाया जाता है 5%। इसे बकरियों को खिलाना तो जा सकता है, लेकिन कम मात्रा में खिलाना होता है। ज्यादा मात्रा में खिलाइएगा तो ये आपको नुकसान की तरफ लेके जाएगा। तो आप कम मात्रा में खिलाएं और बहुत अच्छा इसका फायदा है, लाभकारी है। और खासकर आ, हम लोग भी अपने सेहत बनाने के लिए आ, क्या इसका बीज को भिगो के खाते हैं, उपयोग में लेते हैं। और अब हम बात कर लेते हैं अलसी की खेती। तो आप देख पा रहे होंगे पिक्चर के माध्यम से, तो अलसी का जो खल होता है तो आ, इसमें सबसे बड़ी विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा, विटामिन बी ट्वेल्व पशु के सेहत के लिए बहुत जरूरी भी होता है और जरूरी भी है। कारण कि विटामिन बी ट्वेल्व से पशुओं में प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, पशुओं में इम्यूनिटी पावर बढ़ता है, रूमन मजबूत होता है, डाइ, डाइजेशन करने की क्षमता बढ़ेगी, दूध बढ़ाने बढ़ेगा, फैट बढ़ेगा, घी अच्छी मात्रा में अधिक मात्रा में मिलेगा। लेकिन अलसी का खल हमारे देश में बहुत कम पाया जाता है, उपलब्ध नहीं हो पाता है। अब इसमें प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन 20 से 23 परसेंट हमें आसानी से मिल जाता है, तो आप इसको भी यूज कर सकते हैं। अगला हम देख लेते हैं, तो अगला हमारा जो है तीसी की खल, आप देख पा रहे होंगे, काला भी हो सकता है, सफेद भी हो सकता है, उससे हमें फर्क नहीं पड़ता है, उसकी हमें खल से जरूरत है। तो पौधा इस टाइप का होता है। और ये तीसी की खल की आपको तिल्ली का खल तेल के बारे में मैं आपको जानते ही होंगे, लेकिन तिल्ली का खल बहुत कम मात्रा में पाया जाता है। लेकिन तिल्ली का खल आपके पशुओं को खिलाते हैं तो छह से सात दिन में आपको फर्क नजर जरूर आएगा, आपके दूध में वृद्धि होगी ही होगी। तिल्ली का खल महाराष्ट्र में, केरल, कर्नाटक, उड़ीसा में ज्यादा खिलाई जाती है और कुछ नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में पशुओं को खिलाई जाती है। इसका प्रोसेस बहुत कम किया जाता है और उत्पादन भी कम किया जाता है। और प्रोटीन की बात करें तो 40 परसेंट प्रोटीन मिल जाता है। कैल्शियम की बात करें तो two point zero percent calcium मिल जाता है। फास्फोरस की बात करें तो 1.3 परसेंट फास्फोरस मिल जाता है। मैग्नीशियम की बात करें तो zero zero five zero zero percent zero five percent मिल जाता है। अब तिल्ली की खल की अगर बात करें तो इसमें सब बेसिक सबसे ज्यादा बिनोला का खल और सरसों की खल ही पशुओं को खिलाया जाता है। और तिल्ली की खल में vitamin C, vitamin D, vitamin B, magnesium, iron, calcium, यदि कोई भी खल खिलाने से समस्या आ रही हो तो समस्या आ रही हो तो आपको सिर्फ और सिर्फ इतना ही करना है कि उसे नाक में, आपको उसके नाक में हल्का सा तेल लगा देना है। तेल लगाने से होगा ये कि आराम से आराम से बकरी उसको आसानी से खा लेगी, उसको सुगंध नहीं आएगा। आप इस तरह करके खिला सकते हैं। तो दोस्तों मैं बार बार यही चीज़ आप लोग को बोलता रहता हूँ और आगे देख लेते हैं। तो कि आपको खल खिलाना पड़ेगा, सर्दियों में खासकर खिलाना पड़ेगा, सर्दियों में खिलाए और गर्मियों में खिलाए, हर मौसम में खिलाए, खल का मात्रा रखें, कम ज़्यादा कर सकते हैं लेकिन खिलाना अनिवार्य हो जाता है। दूध बढ़ाना हो, दूध का प्रोडक्शन लेना हो, साथ के साथ मांस बढ़ाना हो, मांस का प्रोडक्शन लेना हो, तो आप इसी तरह खिलाएं। और वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हमारे आ, क्या कहते हैं टेलीग्राम चैनल है तो उसमें भी टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, फेसबुक में चैनल है उसमें भी जा सकते हैं, नए नए वीडियो उसमें भी अपलोड होते रहते हैं। तो अपने ज़्यादा ना बोलते हुए अपने वाणी को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय जोहार, वंदे मातरम। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।